नेक्स्ट हम पढ़ रहे हैं coplanarity ऑफ थ्री vectors, ठीक है। तो coplanarity ऑफ थ्री vectors, ठीक है। थ्री vectors की बात कर रहे हैं तो अगर हम दो vectors की बात करें तो उनका क्या होगा, टू vectors are always coplanar. दो vectors क्या होंगे, हमेशा कोप्लेनर होंगे। नेक्स्ट, <clears throat> अगर हम तीन vector की बात कर रहे हैं तो देखो, मान लो ये कोई तीन vector है हमारे पास, ये कुछ इस तरह से है यहाँ पे, ये Vector ए है, ठीक है। उसके बाद ये जो है ये क्या है, Vector बी है, ठीक, और ये कोई एक Vector है सी, सी, ठीक है। तो अगर ये पूरा ए है तो यहाँ से यहाँ तक हम इसको क्या लिख सकते हैं, x times of Vector A, भाई कुछ टाइम्स होगा ना ये इसका। और अगर हम इसकी बात करें तो ये क्या है, y times of Vector B होगा, ठीक है। ये इसका हेड है यहाँ पे, इसके लिए ये यहाँ पे हेड है, तो ये वाला इसके पैरेलल, तो ये क्या होगा, ये इसका हेड हो जाएगा यहाँ पे, और ये इसके लिए क्या, देखो अब इसके लिए क्या होगा, ये यहाँ पे। तो अगर हम बात करें यहाँ पे ये y टाइम्स ऑफ बी है, तो ये भी क्या हो जाएगा, y टाइम्स ऑफ बी होगा। तो अगर हम इसमें triangle law of Vector addition लगाएं, so this plus this equals to ये हो जाएगा, है ना। कुछ भी नाम दे दो इसको, ओ ए बी। तो यहाँ पे क्या होगा, इसमें जो है ये हमारा O B is equals to O A plus कितना, इसको नाम दे दो C is equal to sorry plus O C, और ये कितना है Vector सी इक्वल्स टू ये कितना, एक्स टाइम्स ऑफ ए, और ये क्या है वाई टाइम्स ऑफ बी। और यही coplanarity की कंडीशन होती है, ठीक है। हमने यहाँ क्या लगाया, triangle law of Vector addition लगा दिया। तो coplanarity के लिए अगर हम कंडीशन लगाएं तो वो क्या होती है, if one Vector can be expressed as a linear combination of other two two vectors. ठीक है, सो यानी कि ये वाली कंडीशन, ठीक, therefore A B C are coplanar. A B C क्या हो जाएंगे यहाँ पे, कोप्लेनर हो जाएंगे। अब ये एक्स एंड वाई क्या है, where X and Y are scalars. X and Y यहाँ पर क्या है, स्केलर। तो अगर हमें कभी भी तीन वेक्टर को कोप्लेनर प्रूव करना है तो पहली कंडीशन ये, दूसरी कंडीशन क्या होगी, दूसरी कंडीशन के लिए क्या करो यहाँ पे, सेकंड कंडीशन, मान लो कोई एक वेक्टर है ए हमारे पास, X one I plus Y one J plus Z one K, vector B X two I plus Y two J plus Z two K, and vector C क्या है, X three I plus Y three J plus Z three K. ठीक है, ये हमें कोई तीन वेक्टर दिए हैं और हमें दिखाना है कि ये कोप्लेनर है। तो अगर ये आई जे के जो कोफिशिएंट्स हैं, इन कोफिशिएंट्स का डिटर्मिनेंट अगर जीरो आ जाता है तो क्या होंगे, ये कोप्लेनर। तो कंडीशन क्या आएगी यहाँ पे, X one Y one Z one, first row में ए के, ए के जो एक्स वाई जे के कोफिशिएंट है वो आ जाएंगे, सेकंड में X two Y two Z two, X three Y three Z three. ठीक, अगर ये जीरो हो जाता है तो A B C, if this is zero therefore A B C are coplanar, तभी भी क्या हो जाएंगे, कोप्लेनर। तो कोप्लेनर के लिए हमने दो कंडीशन पढ़ी, पहली if one vector can be expressed as a linear combination of other two, ठीक है, then the three vectors are coplanar. और दूसरा, अगर उनके आई जे के जो कोफिशिएंट्स हैं, ठीक है, उनका डिटर्मिनेंट जीरो आ जाता है, तब भी ये दो वेक-, तीन वेक्टर्स क्या होंगे तुम्हारे, कोप्लेनर होंगे।